महाराष्ट्र में दो महीने बाद विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। उससे पहले कांग्रेस जोड़ तोड़ की लड़ाई में लगी हुई है। कुछ ही दिन पहले महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के प्रमुख राज ठाकरे ने सोनिया गांधी से मुलाकात की थी, जबकि आज राज्य के नवनियुक्त कांग्रेस अध्यक्ष बाला साहेब थोरात ने सोनिया गांधी और राहुल गांधी से मुलाकात की है। सूत्रों के मुताबिक इस मुलाकात के दौरान आने वाले विधानसभा चुनाव में महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के प्रमुख राज ठाकरे एवं बहुजन वंचित आघाड़ी के प्रमुख प्रकाश अंबेडकर को गठबंधन में शामिल करने को लेकर बातचीत हुई है। प्रदेश में दो दिन पूर्व कांग्रेस की ओर से नए अध्यक्ष की नियुक्ति हुई है। अशोक चौहान की जगह पर बाला साहेब थोरात को प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया है। वह नई ज़िम्मेदारी संभालने के बाद आज पहली बार दिल्ली आए और यहाँ आते ही उन्होंने सोनिया गांधी और राहुल गांधी से मुलाकात की। इस मुलाकात के दौरान राष्ट्रवादी कांग्रेस और कांग्रेस पार्टी में जो गठबंधन हो रहा है, उस पर बात की गई। जानकारी के मुताबिक अगर राज ठाकरे और प्रकाश अंबेडकर इस गठबंधन में शामिल होते हैं तो भारतीय जनता पार्टी को पराजित करने में काफ़ी मदद मिल सकती है। जबकि कुछ दिन पहले राज ठाकरे की जो छवि थी, उसे बदलने के लिए शरद पवार ने राज ठाकरे को उत्तर भारतीय सम्मेलन में शामिल होने के लिए कहा था। वहीं उस सम्मेलन में उन्होंने अपनी भूमिका रखते हुए कहा था कि कुछ दिन पहले सोनिया गांधी के साथ जो मुलाकात हुई, उसके पीछे भी शरद पवार थे। ऐसी चर्चा दिल्ली के राजनीतिक गलियारों में है कि अगर यह गठबंधन बन जाता है तो शिवसेना भाजपा को आने वाले विधानसभा चुनाव में काफ़ी दिक्कत उठानी पड़ सकती है। लेकिन कांग्रेस को अगर प्रकाश अंबेडकर से गठबंधन करना है तो उन्हें उनकी बात माननी होगी। दिया हुआ चालीस सीटों का ऑफ़र अगर कांग्रेस मानती है तो महाराष्ट्र में राजनीतिक परिवर्तन संभव है, लेकिन इसके लिए कांग्रेस को पहल करनी होगी। दो कदम पीछे लेकर प्रकाश अंबेडकर की बात माननी होगी।